हाय फ्रेंड, आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, मैंने अपने चैनल पे दांत दर्द ठीक करने वाला बहुत सारे घरेलू उपाय बताए हूँ। अगर उस उपाय को करने के बाद भी अगर आपके दांत दर्द ठीक नहीं हुआ है तो आज के हमारे वीडियो में बताया गया छोटा सा घरेलू उपाय करने के बाद आपके दांत दर्द हमेशा के लिए ठीक हो जाएंगे। देखिए दोस्तों, दांत दर्द होना आम बात है, लेकिन समय रहते अगर इसे उपचार नहीं किया जाए तो कभी-कभी ऐसा होता है दांत उड़वाने की नौबत आ जाती है। और दांत दर्द जो होता है दोस्तों बहुत ही असहनीय होता है। दांत दर्द ठीक करने के लिए आप जो है या तो आयुर्वेदिक दवा का प्रयोग करिए, सीधे आप दांत तुड़वाइए। देखिए, दांत तुड़वाने पर काफ़ी दर्द भी होता है और आंख की रोशनी को भी खींचने का काम करता है। तो तुड़वाने से पहले एक बार जो है आज के हमारे वीडियो में बताया जा रहा है आयुर्वेदिक दवा का प्रयोग करें, आपके दांत दर्द ठीक हो जाएंगे। देखिए, मैं यहाँ पे आपको दो घरेलू उपाय बताऊंगा दांत दर्द ठीक करने के लिए। पहला उपाय में आप जो है दोस्तों अदरक का प्रयोग कर सकते हैं। अब आप बोलेंगे कि अदरक से दांत कैसे ठीक होते हैं, तो देखिए दोस्तों, अदरक जो होता है ना विटामिन सी का एक अच्छा स्रोत है, ठीक है। और इसमें बहुत सारे ऐसे इंग्रेडिएंट मिले होते हैं जो दांत के बैक्टीरिया को खत्म करने का काम करते हैं, दांत दर्द को ठीक करता है। तो केवल अगर आपको जब भी दांत दर्द हो तो इस साइज का आपको अदरक लेनी है और अदरक को आपको पीस लेना है दोस्तों। अदरक को पीसने के बाद आपके जिस भी हिस्से में दांत दर्द हो रहे वहाँ पर आपको लगा देनी है। आपके दांत दर्द देखेंगे आप पाँच से छः मिनट के भीतर में ठीक हो जाएंगे। और अदरक की बात करूं तो प्राय हर घर के रसोई में मिल जाते हैं, तो बहुत आसानी से उपलब्ध होने वाला ये आयुर्वेदिक दवा है दांत दर्द ठीक करने के लिए। तो पहला उपाय जो है दोस्तों आप अदरक का प्रयोग कर सकते हैं। अब दूसरा उपाय में दोस्तों आप माचिस के, आप देख सकते हैं ना, एक रुपये में कुछ इस साइज का आपको माचिस मिलेंगे। तो माचिस के तिल्ली का भी प्रयोग किया जाता है दोस्तों दांत दर्द ठीक करने के लिए, और बिल्कुल ही ये रामबाण दवा है दोस्तों। दांत दर्द ठीक जब जब भी आपके दांत दर्द हो तो क्या करें, वीडियो को ध्यान से देखना, शुरू से लेकर के आखिरी तक एक बार देख लेना यार, क्योंकि दांत दर्द एक ऐसा समस्या जो कभी भी किसी को हो सकती है ना। और यह उपाय को आप अपने दोस्तों यार में भी बता सकते हो। तो दोस्तों दांत दर्द हो तो क्या करें, आपको इस तरह से लेना है। ये देख लीजिए, ये है माचिस की तिल्ली। माचिस की तिल्ली को लेने के बाद ये जो दिख रहे ना ऊपरे वाले मसाले वाले हिस्से, ये ये मसाले को आपको अपने दांत दर्द वाले हिस्से पे लगाना है। जिस भी हिस्से में आपके दांत दर्द हो रहे तो चार से पांच आप माचिस के मसाले निकाल लीजिए और दांत दर्द वाले हिस्से पे लगा देना। दोस्तों ये दांत दर्द की रामबाण काट है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ही रामबाण काट है दांत दर्द ठीक करने के लिए। तो माचिस की तिल्ली आपको दांत दर्द वाले हिस्से पे लगाने से यह फायदा होता है कि दांत के कीटाणु को मारने का काम करता है, दांत दर्द करने वाला जो कीड़े रहते हैं उसे बाहर निकालने का काम करता है, साथ ही साथ ये दांत दर्द को ठीक करता है। बिल्कुल ही रामबाण दोस्तों, जड़ से दांत दर्द को खत्म करने का काम करता है। तो दोस्तों ये थे दो छोटे से उपाय जो कि आप लोगों के साथ में शेयर किए। अगर हमारे वीडियो आपको थोड़ी भी अच्छी लगी तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे सपोर्ट जरूर करें। वीडियो देखने के लिए और अपने कीमती समय देने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।